नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का आप ही के प्यारे से YouTube channel the Shivansh Nigam में। दोस्तों आज के वीडियो में बात करूँगा, सबसे पहले आपको मैं अपने इंट्राडे के जो प्रॉफिट्स हैं पिछले चार महीनों के वो दिखाने वाला हूँ, और उसके बाद अपने म्यूचुअल फंड के जो रिटर्न्स हैं वो भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। साथ ही साथ थोड़ी बहुत टिप्स की बात करेंगे, कुछ एडवाइस जो साइकोलॉजी रिलेटेड है, ठीक है, उसकी बात करेंगे, और फिर एंड, एंड में मार्केट की भी थोड़ी सी बात कर लेंगे। तो ये होगा आज का वीडियो का एजेंडा, ठीक है। बाकी तो मैं मार्केट के जो मेन मेजर अपडेट्स हैं वो मैं आपको Discord पे आप लोगों को देता ही रहता हूँ, तो मुझे लगता है वो सब लाइव मार्केट में ही थोड़ा सा बेहतरीन तरीके से कन्वे हो पाती हैं चीज़ें, ठीक है। तो अभी उसकी बात करने का कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों जैसा कि हम अपने DEMAT GROUP के प्रॉफिट एंड लॉस को यहाँ पे हम लोग आपसे शेयर करते हैं, ठीक है, क्योंकि देखो एकदम ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करके रखनी है। अगर कोई पर्सन सोच रहा है, इस बात पे विचार कर रहा है कि क्या उसे मेरा जो इंट्राडे trading group है वो उसके लिए वर्थ इट होगा या नहीं होगा, तो ज़रूरी है उसके लिए ये जानना भी कि भाई अभी तक क्या परफॉर्मेंस है, ठीक है, अभी तक की परफॉर्मेंस क्या है। तो यहाँ पे हमारा, और लाइव अकाउंट पे दिखाता हूँ, एक्सेल शीट पे नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अक्टूबर का हमारा था, नवंबर का था, दिसंबर का मैं अपलोड नहीं कर पाया, और उसका रीज़न ये था कि दिसंबर में मैं ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा नहीं कर पाया था। लगभग बारह तारीख तक मेरे एंड सेमेस्टर एग्ज़ाम्स थे, जिसकी वजह से मैंने आधे दिसंबर तो ट्रेडिंग ही नहीं की, या गलत तरीके से की, मतलब कुछ इधर हुई हैं, कुछ किसी और ने की है मेरे लिए, ठीक है। तो उसको मैं कहता हूँ गलत तरीका, जब आप एक डीमैट पे डिसिप्लिन मेंटेन करके ट्रेडिंग नहीं कर रहे हो, बल्कि आप दस पंद्रह डीमैट में कर रहे हो, ठीक है। तो इस वजह से मैं दिसंबर का आपको नहीं दिखा पाया, बट यहाँ पे मैं आपको क्यूमुलेटिव दिखाऊंगा दिसंबर का इंक्लूड करके, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। सबसे पहले हम चल रहे हैं, मैं अपने ट्रेड स्मार्ट अकाउंट पे के बॉक्स टर्मिनल पे लॉगिन करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को पता है, एक वीडियो में मैंने दिखाया भी था कि ट्रेड स्मार्ट को यूज़ करने का benefit क्या है, ठीक है। तो वो वीडियो अगर नहीं देखी, एक बार मैं उस वीडियो को भी आप लोगों को बता देता हूँ कौन सी वीडियो थी वो, ठीक है। वो बहुत बड़ी वीडियो थी मेरी और बहुत शानदार वीडियो थी, बट लोगों ने उसको देखा नहीं, लोगों ने उसको समझा नहीं। चलो कोई बात नहीं, कभी कभी बताना पड़ता है लोगों को कि भाई ये अच्छी वीडियो है, इसको मिस ना करो, इसको ज़रूर देखो, ठीक है। तो वो जो वीडियो थी, मैं ढूंढता हूँ इसको, तो ये थी video why I choose different demat accounts. तो इसमें मैंने काफ़ी चीज़ों की बात की हुई है, बहुत डिटेल्ड वीडियो है और लंबी है शायद इसलिए लोगों ने नहीं देखी, बट काफ़ी डिटेल में कुछ चीज़ों की बात की हुई है और ऐसी ऐसी पॉइंट्स आप लोगों को बताए हुए हैं। अभी कुछ दिन पहले व्हाट्सएप ग्रुप पे एक हमारा डिस्कशन चल रहा था इससे रिलेटेड, और कुछ लोग Upstox जिस दिन हैंग किया था, ठीक है, जिस दिन Upstox हैंग हुआ था उस दिन डिस्कशन इसी से रिलेटेड व्हाट्सएप ग्रुप पे हुआ था, और तब किसी ने बोला था कि बहुत अच्छा पॉइंट आपने बोला। भाई ये पॉइंट मैंने आज के दिन नहीं बोला है, कल के दिन नहीं बोला है, ये पॉइंट मैंने बहुत टाइम से बोल रखा है अपने चैनल पे, और मैं तो अभी भी कहता हूँ आप लोगों को मेरा DEMAT GROUP ज्वाइन करने की भी ज़रूरत नहीं है और मेरी कोई पेड सर्विस भी नहीं है, ठीक है।
कोई ज़रूरत नहीं है आपको मुझे या किसी और को पैसे देने की। अगर आप मेरे चैनल को स्टार्ट से अगर फॉलो कर रहे हो ना, ठीक है, और मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस भी नहीं डाली हैं, लगभग टोटल 85 वीडियोस हैं मेरे चैनल पे। बट अगर मेरे चैनल को कोई बंदा स्टार्ट से फॉलो कर रहा है, मान लो स्टार्ट से नहीं फॉलो कर रहा है, तो अभी से भी अगर वो फॉलो करना शुरू कर रहा है मेरे चैनल को, मेरी जो डेली एनालिसिस वीडियोज़ हैं उनको तो ज़रूर देखो आप, जो निफ्टी, बैंक निफ्टी और स्टॉक्स की एनालिसिस है उनको ज़रूर देखो आप, तो आपको पता चलेगा कि मार्केट क्या होता है, किस तरीके से मार्केट में काम होता है, किस तरीके से सोच सकते हैं हम मार्केट के बारे में। ये नहीं कहता कि हर बार मैं सही रहूँगा, ठीक है। अभी इस पी एन एल में भी आप देखोगे कि एक महीने तो हम लोग बहुत बड़े बुरे गलत रहे हैं और हमने जितने स्टॉक्स चुने उनमें से भी एक स्टॉक में हम गलत रहे हैं, तो हर बार हम सही नहीं हो सकते, ठीक है, बट कोशिश हमारी रहती है कि मैक्सिमम टाइम्स हम सही रहें, ठीक है, ये हमारी एम रहता है। और जैसे कि यहाँ पे मैंने S B I card I P O भी आपको रिकमेंड किया है इस वीडियो में, लेकिन वो सही नहीं रहा, ठीक है, वो हमारा जो ओपिनियन था उसमें सही नहीं रहा। एस बी आई कार्ड में लिस्टिंग डिस्काउंट पे हुई, राइट, बट उसी के साथ हमने I R F C और इंडिगो पेंट्स के बारे में भी बोला कि इंडिगो पेंट्स बेटर है, देखो वो चीज़ सही रही। बर्गर किंग के I P O में बोला कि लिस्टिंग गेन्स मिल सकते हैं, बट उसके बाद कुछ उम्मीद नहीं है उसकी, वो चीज़ भी सही रही, ठीक है। तो हर चीज़ सही नहीं हो सकती हमारी, लेकिन मैक्सिमम ओकेजन्स पे कोशिश करते हैं सही रहने की, ठीक है। और इसी की वजह से हमें रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना होता है, क्योंकि मार्केट है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है मार्केट में, और खुले विचारों के साथ आपको यहाँ पे ट्रेड करना है। बहुत बार मैं देखता हूँ कि लोग लड़ने लग जाते हैं छोटी-छोटी बातों पे। अगर मान लो आज के दिन कोई बंदा आता है और आपसे कहता है कि यार निफ्टी तो क्रैश होगी, तो उससे लड़ने की या उस, उसको समझाने की ज़रूरत नहीं है, हो सकता है वही सही हो जाए, ठीक है, वो सही भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि वो सही नहीं हो सकता। हाँ, लेकिन मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी तो यही है कि मार्केट को ऊपर जाना है और भी ऊपर जाना है। और उसका रीज़न जो है, एक डिटेल वीडियो में कोशिश कर रहा था वीकेंड में, लेकिन वीकेंड में हो नहीं पाया, तो एक डिटेल वीडियो मैं कल लाऊंगा आप लोगों के लिए, जहाँ पे निफ्टी का रेशियो चार्ट आप लोगों से डिस्कस करूंगा, यूएस डॉलर के टर्म्स में निफ्टी की एनालिसिस करूंगा, ठीक है। तो एक नायाब चीज़ होगी, मुझे नहीं पता आप लोगों ने पहले कभी देखा हो या नहीं, तो कल की वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, या कोशिश करूंगा अभी थोड़ी देर में ही करने की। खैर सबसे पहले चलो जल्दी से चलते हैं पी एन एल पे, जिसके लिए आप लोग आए हो यहाँ पे वीडियो पे। तो भाई पी एन एल हमने अक्टूबर से यहाँ पे बताना आप लोगों को शुरू किया था, और ये जो लेट जो न्यू स्ट्रैटेजीज़ हैं विद मोर स्टॉक्स, ये हमने अक्टूबर से लगाना ही शुरू की थी, तो इसलिए मैं अक्टूबर अक्टूबर से फर्स्ट अक्टूबर से आपको पी एन एल दिखाना शुरू करता हूँ। और अभी है फोर्थ फरवरी, ओके ठीक है। तो अभी आज तो रात है, तो अभी तो मतलब मार्केट अभी फोर्थ का इसमें डिटेल नहीं आएगा, यानी फरवरी फोर्थ का नहीं आएगा, तीन फरवरी तक आएगा। तो ये हमारा प्रॉफिट एंड लॉस पूरा वन अक्टूबर से लेके फोर फरवरी तक 15,355 का प्रॉफिट है, 4,076 चार्जेस हैं, 11,279 ब्ला ब्ला जो भी है, ये प्रॉफिट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात है कैपिटल क्या है। देखो दोस्त, इसमें कैपिटल थी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ठीक है, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में कैपिटल इसमें रहा है इस अकाउंट में लगभग टेन थाउजेंड का, और उसके बाद जनवरी में इसमें कैपिटल रहा है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, और अभी फरवरी के मंथ में इसमें कैपिटल रहा है थर्टी थाउजेंड का। तो उस हिसाब से हम थोड़ा सा रिटर्न भी एनालाइज एक बार करने की कोशिश करते हैं कि भाई क्या रिटर्न्स हमने यहाँ पे इंट्राडे से जनरेट किए हैं। ठीक है, क्योंकि देखो मैं बात उन चीज़ों की कर रहा हूँ जो चीज़ मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ और वो आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, मैं किसी एक्सेल स्प्रेडशीट पर ला के चीज़ें नहीं दिखा रहा हूँ, तो आपको भी समझ आएगा कि क्या ये चीज़ें पॉसिबल हैं या नहीं। तो अक्टूबर से दिसंबर हमने लगभग टेन थाउजेंड का डीमैट था हमारा। तो अक्टूबर से दिसंबर बहुत मुश्किल महीने थे ट्रेड करने के लिए, मैं सच बताऊँ अगर आपको तो। आप देखोगे यहाँ पे फोर थाउजेंड का प्रॉफिट है, लेकिन उसमें टू थाउजेंड तो चार्जेस हैं, टोटल ट्वेंटी फोर हंड्रेड मतलब हमारे डीमैट में। तो आप सोच सकते हो ना, अगर आप दस हज़ार का <laughs> रुपये लेके इंट्राडे में कोई बंदा आ रहा है और तीन महीने के अंदर वो दो हज़ार तो चार्जेस ही दे रहा है। तो चलिए फिर इस चीज़ को कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पे ट्वेंटी फोर हंड्रेड एटीन, ओके, तो ये भाई एग्जैक्ट आ जाएगा। मुझे कैलकुलेट करने की भी ज़रूरत नहीं है इस चीज़ को दिखाने के लिए, लेकिन फिर भी दिखा देता हूँ कि मैं कुछ कर रहा हूँ। ट्वेंटी फोर परसेंट आ गया, तो लगभग ट्वेंटी फोर परसेंट के एब्सोल्यूट रिटर्न्स हमने गेन किए अपने कैपिटल पे इन तीन महीनों के अंदर, मतलब टेन थाउजेंड पे। उसके बाद आ जाते हैं जनवरी में, ठीक है, आ, शायद लास्ट मंथ करूँगा तो जनवरी आ जाएगा बिल्कुल। तो उसके बाद अगर जनवरी में आ जाते हैं तो जनवरी के अंदर हमारा कैपिटल था टेन थाउजेंड, सॉरी अभी बोला था ना twenty five thousand, twenty five thousand, तो just take my word for it, twenty five thousand था कैपिटल, और हमारा रियलाइज प्रॉफिट था लगभग फाइव थाउजेंड का, और नेट रियलाइज पी एन एल था थ्री टू एट सिक्स। तो अब देखो जनवरी के अंदर मेरे, ये देखो मेरे पहले तीन महीनों के अंदर जो चार्ज गए ना वो जनवरी के अंदर अकेले गए। ठीक है, तो भाई संभल संभल के रहो, अगर आप इंट्राडे में ट्रेडिंग करना चाहते हो ना तो आपको समझना होगा कि ये चार, ये तो मतलब आपने अगर ठान ली ना एक बार कि इंट्राडे में मैं ट्रेड करूंगा एक महीने, तो इतना तो नेगेटिव ऑलरेडी हो आप। ठीक है, फिर जो कैपिटल है उसमें से इतना माइनस करके फिर सोचो आगे क्या करना है। ठीक है, तो three two eight six by twenty five thousand, तो लगभग थर्टीन परसेंट के returns in that one month alone जनवरी में, राइट। और शायद इसका सबसे बड़ा रीज़न था कि बजट के आसपास मार्केट काफ़ी वोलेटाइल हो गया था, और volatility is my friend, I don't know about you but it is my friend. तो अब चलते हैं फरवरी पे। फरवरी के रिटर्न्स तो नहीं कैलकुलेट किए जा सकते क्योंकि भाई अभी चार दिन हुए हैं, तो उसमें क्या रिटर्न मैं कैलकुलेट करूंगा। लेकिन फरवरी के अंदर आप देखोगे तो 5850। अब आप सोचोगे चार दिन के अंदर इतना बड़ा क्यों? ठीक है, अब मैं आपको दिखाता हूँ लास्ट सेवन डेज़ का अपना प्रॉफिट। ठीक है, और अब मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर आप ट्रेडिंग करते हो तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो लास्ट सेवन डेज़ का लगभग ट्वेंटी नाइन जनवरी से फोर फरवरी आया है एट थाउजेंड वन हंड्रेड फोर्टी सेवन। ठीक है, eight thousand one hundred forty seven. मैंने आपको कुछ टाइम पहले शायद टोटल दिखाया था, एक बार मैं टोटल फिर देख लेता हूँ, मैं भूल गया कितना था।
ठीक है, टोटल मैं फिर देख लेता हूँ। देखो इसको, इसको याद रखना, लेकिन eight thousand one hundred forty seven और टोटल मेरा लगभग था पंद्रह हज़ार, है ना, टोटल पंद्रह हज़ार था। एक बार कंफर्म कर लेते हैं इस चीज़ को। टोटल मेरा था अक्टूबर से अभी तक का फिफ्टीन थाउजेंड। हाँ, अक्टूबर मंथ की एक सिग्निफिकेंस भी है, मेरी बर्थडे होती है उस महीने, ठीक है, तो इसलिए भी अक्टूबर से ही स्टार्ट किया था इस चीज़ को। हाँ, टोटल फिफ्टीन थाउजेंड था और एट थाउजेंड लास्ट सेवन डेज़ में। तो अब देखो पॉइंट क्या है समझने का, मैं कैपिटल बढ़ा रहा हूँ वो तो एक पॉइंट है, बट दूसरा पॉइंट जो समझने का है ना वो दोस्त ये है कि स्टॉक मार्केट एक लीनियर इनकम नहीं देती। ठीक है, स्टॉक मार्केट में जो कर्व होता है किसी भी इन्वेस्टर का या किसी भी पर्सन का जो पोर्टफोलियो होता है ना, वो कभी भी लीनियर नहीं रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि मतलब आपको ऐसे पैसे मिले फिर थोड़े पैसे जाएं, फिर थोड़े मिले फिर थोड़े जाएं, फिर थोड़े मिले फिर थोड़े जाएं, फिर मिले फिर जाएं। कोई भी स्टॉक भी ऐसे नहीं चलता, ठीक है, कोई स्टॉक भी ऐसे नहीं चलता कि आप एक क्लियर कट आप एक ट्रेंड लाइन ऐसे बना दो, सॉरी फॉर द ड्राइंग, ठीक है। स्टॉक मार्केट वास्तव में चलता कैसे है पता है? ऐसे चलता है, मान, मान लो थोड़े बहुत आपको पैसे मिल गए, फिर ऐसे चला जाएगा आपका पोर्टफोलियो, फिर खड़ा रहेगा कुछ दिनों तक, या थोड़ा नीचे आ जाएगा, फिर ऊपर जाएगा पोर्टफोलियो, लेकिन इस पीक तक नहीं जाएगा, ऐसा हो सकता है, ऐसा एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं। फिर नीचे आ जाएगा, फिर पोर्टफोलियो ऊपर जाएगा, फिर खड़ा रहेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर ऐसे नीचे आ जाएगा, फिर खड़ा रहेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आ जाएगा। और बहुत बार कुछ रेयर ओकेजन्स ऐसे होंगे जब एकदम से स्पाइक मार देगा, ठीक है, मतलब एकदम से ये स्क्रीन के बाहर चली गई, ये स्पाइक स्क्रीन के बाहर चली गई, ठीक है। तो मतलब कुछ रेयर, यार इतना डिलीट हो गया, चलो कुछ रेयर ओकेजन्स ऐसे आ जाएंगे। अब मान लो इतना, इतना चार्ट मान लो कि यहाँ पे है, बना हुआ है, कुछ रेयर ओकेजन्स ऐसे आ जाएंगे जो एकदम से स्पाइक आएगा। अब बात ये है कि अगर आपने ये जो रेयर ओकेजन जिसमें स्पाइक आ रहा है ना, ये पूरा रेयर ओकेजन आपने मिस कर दिया तो दोस्त फिर लगे रहो पूरे अगले साल, मौका मिलेगा नहीं। जितना पैसा कोई बंदा इन सात दिनों में, जैसे यहाँ पे इस पर्टिकुलर केस के लिए वो है सेवन डेज। हमारे DEMAT GROUP में बहुत से लोग हमसे जुड़े होंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो रेगुलरली ट्रेड कर रहे होंगे, कुछ लोग होंगे जो नहीं भी ट्रेड कर रहे हैं। अब सवाल मेरा ये है कि जब स्ट्रैटेजी सेम है, स्ट्रैटेजी प्रॉफिटेबल है, लाइव वो चीज़ दिख रही है, फिर भी मैं कुछ लोगों के स्क्रीनशॉट्स मंगवाता हूँ जब डेली देखता भी हूँ, कुछ लोगों ने ज़्यादा प्रॉफिट किया होता है, कुछ लोगों ने कंपैरेटिवली कम प्रॉफिट किया होता है। स्ट्रैटेजी सेम है, एंट्री एग्जिट सब कुछ सेम है, फिर ऐसा क्यों है? डिफरेंस है लोगों में, डिफरेंस है दो लोगों में। अगर दो रोबोट्स इस स्ट्रैटेजी को लगाएंगे, इन चीज़ों को लगाएंगे, और स्ट्रैटेजी जो है वो कुछ नया नहीं है भाई, जो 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 चीज़ें मैंने YouTube पे शेयर कर दी हैं ना ऑलरेडी आप लोगों के लिए, उसी में दिमाग लगा लो तो स्ट्रैटेजी भी समझ जाओगे, ठीक है। लेकिन लोग ना उसको सीखना नहीं चाहते, समझना नहीं चाहते, उनको स्पून फीडिंग चाहिए, तो वो चीज़ हो नहीं पाती, ठीक है, वो चीज़ पॉसिबल नहीं है।
ठीक है, तो यहाँ पे अब एक चीज़ देख, मैं जैसे आपको समझा रहा था कि मार्केट में जो ना रिटर्न्स, अगर ये एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर के रिटर्न्स हैं, लॉस में आ जाओगे फिर तो फिर ख़त्म हो, मतलब सीधे सीधे ऐसे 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 करके गिरता जाएगा। चलो इसको थोड़ा सा क्लीन कर देता हूँ मैं। तो अब मैंने इस टाइप से रिटर्न्स दिखाए, तो अब बताओ कि खड़ा होना कहाँ पे आसान है। एक जिसमें लीनियरली ऐसे ऐसे इंक्रीज हो रहा है, फॉर एग्जांपल हम एक लिक्विड फंड की बात कर लें तो लिक्विड फंड लगभग ऐसे काम करते हैं, ठीक है, लिक्विड फंड इस तरीके से काम करते हैं। तो अगर लीनियरली इंक्रीज हो रहा है, लिक्विड फंड इस तरीके से काम करते हैं, ठीक है, अगर लीनियरली मान लो इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे खड़ा रहना बहुत आसान है। बट अब मैं कहूँ कि स्टॉक मार्केट में हो रहा है जहाँ पे ऐसे इंक्रीज हुआ, चलो सॉरी पहले इंक्रीज तो होता ही नहीं है ना, पहले डिक्रीज हुआ, फिर थोड़ा इंक्रीज हुआ, फिर डिक्रीज हुआ, फिर थोड़ा इंक्रीज हुआ, फिर डिक्रीज हुआ, यहाँ तक मान लो, मान लो कोई स्ट्रैटेजी इसमें ऐसे हो रहा है। अब यहाँ तक कोई बंदा खड़ा रह पाएगा क्या, या आगे उसका मन करेगा क्या कंटिन्यू करने का? लेकिन मान लो उसने यहाँ पे एग्जिट कर दिया और फिर आ गए ये लास्ट सेवन डेज, जो हमारे लास्ट सेवन डेज थे वो आ गए, बजट आ गया, एक बड़ा इवेंट आ गया और उस इवेंट में बहुत बड़ी मूवमेंट्स आ रही थी उस स्ट्रैटेजी के अंदर। भाई बजट के दिन आपको सारे न्यूज़ चैनल वालों ने, सारे टीवी वालों ने, सबने बोल रखा होगा ना, जितने भी टेलीग्राम चल रहे होंगे, YouTube पे जितने बाबा लोग होंगे, सबने बोल रखा होगा ना आपको कि ट्रेड मत करो, वॉलेटिलिटी बहुत है, मर जाओगे, ख़त्म हो जाओगे, सबको लॉस होता है। अच्छा तुमने देखा है क्या सबको लॉस होता है? कमाल की बात बता रहे हो, कैसे सबको लॉस हो जाएगा, कैसे सबको लॉस हो जाएगा? बेवकूफ़ी वाली बात करते हो भाई, किसी को लॉस होगा, किसी को प्रॉफिट होगा, सबको कैसे लॉस हो जाएगा? मतलब एकदम इनसिग्निफिकेंट की एकदम न्यूसेंस वाली बातें जिनका कोई सेंस नहीं है, कोई थ्योरी नहीं है, कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है। हाँ आप ये कह सकते हो कि वॉलेटिलिटी ज़्यादा है तो आपको मूवमेंट ज़्यादा दिखेंगे, ठीक है, उस वजह से आपको स्टॉप लॉसेस बड़े रखने पड़ेंगे, ये कह दो आप, मैं समझ सकता हूँ, ठीक है। स्टॉप लॉसेस बड़े रखोगे तो क्वांटिटी छोटी कर दो ना यार। हमने खुद ही की है बजट के टाइम, ये जो सात दिन थे हमने इस पर क्वांटिटी छोटी कर दी है, क्वांटिटी छोटी कर दो, ठीक है। बजट का टाइम तो और अच्छा है आपके लिए, आप कम ट्रांजैक्शन चार्जेस और कम टर्नओवर चार्जेस के साथ भी आप ज़्यादा अर्न कर सकते हो। आपके पास वॉलेटिलिटी ज़्यादा है। जो स्टॉक्स नॉर्मली एसबीआई का कोई स्टॉक है, ठीक है, एसबीआई का स्टॉक है, नॉर्मली अगर उसमें इंट्राडे में पाँच रुपये की मूवमेंट आती है, बजट के दिन देखो जाके पच्चीस रुपये चला है वो स्टॉक, ठीक है। नॉर्मली पाँच क्वांटिटी करते हो, बजट के दिन एक क्वांटिटी करो, बात बराबर हो गई ना, बात बराबर हो गई, ठीक है। फिर क्या स्टॉप लॉस और क्या ज़्यादा लॉस होता है, ये होता है, पता नहीं क्या क्या थ्योरीज चल रही हैं भाई। चलो भगवान ही बचाए इन थ्योरीज से। लेकिन मान लो कि बजट के यहाँ पे सात दिन आने वाले थे जिसमें पोर्टफोलियो ऐसा स्पाइक मारेगा, ऐसा स्पाइक मारेगा। अब देखो ये स्क्रीन के अंदर आ गया, ठीक है, ऐसा स्पाइक मारेगा, ये दिन आपने मिस कर दिए। उसके बाद आपने देखा यार मेरी तो स्ट्रैटेजी अब यहाँ पे वर्क करने लगी है, चलो अब मैं इसको पक्का करूँगा, अब मैं इसको पक्का करूँगा। फिर ये थोड़ा नीचे आया, थोड़ा ठहरने लगा, थोड़ा नीचे आया, थोड़ा ठहरने लगा, ठीक है, फिर थोड़ा नीचे आ गया, फिर और नीचे आ गया, ठहरने लगा। फिर एक ऐसा टाइम आएगा, एक ऐसा जैकपॉट इवेंट का टाइम आए, और ये ऐसा ज़रूरी नहीं है ये इवेंट का टाइम हो, अरे बीच में भी काफ़ी टाइम आए हैं, लेकिन अभी बजट था तो इसलिए बजट के बेसिस पे मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। तो ऐसा टाइम होगा ना जब आप सोच भी नहीं पाओगे, ये जो टाइम है ना ये ऐसा टाइम होगा आप सोच भी नहीं पाओगे, भाई कोई समझ जाएगा बंदा तो इसी टाइम आएगा ना, फिर वो किसी और टाइम क्यों आएगा, ठीक है, फिर थोड़ा ऊपर जाएगा। तो कहने का मेरा मतलब क्या है आप समझो, कहने का मेरा मतलब ये है ना, इस चीज़ को थोड़ा सा नोट भी चाहो तो कर लो, और इसको मैंने व्हाट्सएप पे भी आप लोगों को बोला है, लेकिन पता नहीं सुन, आप लोग म्यूट कर देते हो ग्रुप तो, ग्रुप तो म्यूट करके रखते हो, कैसे सीखोगे भाई। स्टॉक मार्केट इकट्ठा पैसा देगी, ठीक है, नहीं ऐसे नहीं, इसको थोड़ा सा सही से बोलते हैं, स्टॉक मार्केट लीनियर इनकम नहीं देगी आपको कभी भी, ठीक है, लीनियर इनकम नहीं देगी because it's not a job. आपकी जॉब आपको लीनियर इनकम देती है मंथली, तो आपको जॉब करने में मज़ा आता है, आप करते रहते हो, आपको पता है कि भाई मंथ के पहले तारीख में या जो भी है फर्स्ट वीक में मेरा चेक आ जाने वाला है, ठीक है। स्टॉक मार्केट ऐसी नहीं है। स्टॉक मार्केट का बेसिक प्रिंसिपल है कि स्टॉक मार्केट आपको, पढ़ो इसको, मैं लिख इसलिए रहा हूँ ताकि मैं फास्ट ना हूँ, इकट्ठा पैसा देगी और फिर खड़ा रखेगी, ठीक है। अब खड़ा रखेगी से मतलब यह है कि मान लो आपको इकट्ठा पोर्टफोलियो में बहुत ज़्यादा प्लस हो गया, ठीक है, उसके बाद फिर काफ़ी टाइम ऐसा आ सकता है जब आपका पोर्टफोलियो लगभग स्टैग्नेंट रहे या थोड़ा बहुत नेगेटिव ही रहे, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने एक एग्जांपल भी शेयर किया था आप लोगों के साथ इस चीज़ का, बहुत बेहतरीन एग्जांपल है, इसको अभी फिर से मैं लाता हूँ स्क्रीन पे, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का। तो अगर यहाँ पे हम रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की बात करते हैं, ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ऐड हो गया ना, नहीं हुआ, चलो अब हो गया। तो अगर हम यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की बात करते हैं और मैं इसमें आपको लेके चलता हूँ, नहीं डेली चार्ट पे ही दिखाता हूँ आपको, डेली चार्ट पे नहीं वीकली चार्ट पे चलते हैं। अच्छा चलो एक बार जूम आउट करके देखते हैं, पॉसिबल है क्या दिखा पाना? हाँ पॉसिबल तो नहीं है, ठीक है, इसको ले चलना पड़ेगा मैं वीकली चार्ट पे। अब देखो ये वीकली चार्ट पे अगर आप देखोगे तो ये जो टाइम फ्रेम है, ये जो पूरा टाइम पीरियड है, ये लगभग हो गया 2009 से ये ब्रेकआउट आया है 2017। ये 2009 से 2017 इंडिया की दोस्त नंबर वन कंपनी 2009 से 2017 में जीरो रिटर्न दे रही है, या फिर इन्फ्लेशन से एडजस्ट कर लो तो नेगेटिव रिटर्न दे रही है, ठीक है। लेकिन 2017 के बाद 2017 से यहाँ पे हम आ गए 2021 के स्टार्ट में, तो चलो 2020 मान लेते हैं, मतलब जो पूरा पूरा टाइम है उसको एक बार गिन लेता हूँ मैं, तो लगभग 20 मार्च से मान लो इस 2021 में आ, हमारे 4 साल हो जाएंगे, ठीक है, 3 महीने बचे, सॉरी 1 महीना बचा है 4 साल होने में लगभग।
ठीक है, तो ये जो एट इयर्स था इसने कुछ भी नहीं दिया और फोर इयर्स में इसने देखो यहाँ से जो ब्रेकआउट लेवल है ना दोस्त, सेवन हंड्रेड से ट्वेंटी वन हंड्रेड पे खड़ा है ये स्टॉक, और हाई तो मार चुका है, चलो हाई से नहीं मानता हूँ मैं, अभी जो खड़ा है वही मानता हूँ ट्वेंटी वन हंड्रेड। चार साल में तीन गुना हो गया, चार साल में क्या हो गया, तीन गुना हो गया। और सबसे सेफ स्टॉक है शायद स्टॉक मार्केट का। रीज़न ये है कि इंडिया की नंबर वन कंपनी है भाई, इंडिया की इकोनॉमी की बैकबोन है एक तरीके से रिलायंस इंडस्ट्रीज। ठीक है, तो काफ़ी सेफ इन्वेस्टमेंट और काफ़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट, काफ़ी बड़े रिटर्न्स। लेकिन इसने आठ साल में इन्वेस्टर्स को खड़ा रखा, पैसा नहीं दिया। ठीक है, और हाँ, लेकिन ये जो आठ साल का पीरियड था ना, इसके पहले देखो इसने क्या किया था। इसके पहले इसने यहाँ पे भी ऐसा किया था, यहाँ पे 152 से ये कहाँ गया था, ये 800 गया था सीधे। दोस्त क्यों मैं बोलता हूँ कि इसका 8000 का टारगेट है, क्यों मैं बोलता हूँ इसका 8000 का टारगेट है, बताता हूँ रुको। 800 कर लो डिवाइड बाय 150, मतलब लगभग पाँच गुना हो गया ना। देखो ये हो गया क्या, 150 से ये हो गया 800, लगभग पाँच गुना हो गया ना। ठीक है, ये लगभग पाँच गुना हो गया। लेकिन ये जो कंसोलिडेशन था वो कितने टाइम का था, या ये जो ब्रेकआउट था वो कितने टाइम का था, आपको ये निकालना पड़ेगा पहले। तो चलो उसकी डिस्कशन हम कभी और करेंगे, ठीक है, कि ये जो कंसोलिडेशन, देखो डिफ-, अ, मैं थोड़ा सा आपको हिंट दे देता हूँ। होता क्या है कि जितना लंबा कंसोलिडेशन होगा उतना लंबा ब्रेकआउट होगा। तो अगर आप यहाँ पे निकालोगे ये कंसोलिडेशन कितने ईयर्स का था और फिर रेशियो प्रपोर्शन लगा के आप समझने की कोशिश करोगे कि अच्छा यहाँ पे इतने टाइम का कंसोलिडेशन था तो इतना टाइम्स ये हुआ है, तो यहाँ पे इतने टाइम का कंसोलिडेशन एट ईयर्स का, तो ये कितने टाइम्स होगा। ठीक है, यहाँ पे जो ब्रेकआउट लेवल है वो लगभग है सिक्स हंड्रेड। इस कंसोलिडेशन का जो टारगेट है वो टेन टाइम्स तो मिनिमम है, मतलब सिक्स थाउजेंड तो मिनिमम है। ठीक है, और उसको भी बढ़ा के मैंने कर दिया है, लगभग एक बैंड रख दिया है फाइव थाउजेंड टू एट थाउजेंड। ठीक है, तो ये है मल्टी ईयर चार्ट्स, मल्टीपल, लेकिन हाँ ये चीज़ है कि कंसोलिडेशन से पहले इसने लगभग इकट्ठे पैसे दिए। ये देखो यहाँ पे 2000, अ, यहाँ पे ब्रेकआउट इसका जो रियल आया है वो यहाँ पे के आसपास आया 2006 से 2008 क्रैश के पहले। ठीक है, इन दो सालों के अंदर इसने रिटर्न कितने दिए हम निकाल चुके हैं अभी two thirty one two seven hundred sixty, लगभग तीन साढ़े तीन गुना, ठीक है, रिटर्न दिए। उसके बाद ही खड़ा हुआ, इकट्ठा पैसा देके फिर मार्केट खड़ा हुआ, फिर खड़े होने के बाद फिर इकट्ठा पैसा दिया। अब उसके बाद क्या हो रहा है, पिछले कुछ महीनों से रिलायंस के इन्वेस्टर हो तो कमेंट करके बताओ क्या हो रहा है, पिछले कुछ महीनों से खड़ा हो रहा है ना, रुक रहा है ना, लेकिन अभी रुकेगा नहीं, अभी थोड़ा और पैसे देगा, ठीक है, फिर रुकेगा, फिर एक टाइम आ जाएगा जिस टाइम ये चलेगा ही नहीं निफ्ट। और इस टाइम भी, ठीक है, मैं दिखाता हूँ आपको, ये जो टाइम था ना दोस्त, ये वाला जो टाइम, ऐसा नहीं कि इस टाइम में निफ्टी नहीं बढ़ा है, इस टाइम में ये साइडवेज ज़रूर हुआ है स्टॉक, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इस टाइम में निफ्टी बढ़ा नहीं है।
आप समझ गए मैं क्या कह रहा हूँ? ऐसा नहीं है इस टाइम में निफ्टी नहीं बढ़ा है। क्या ऐसा ऐसा नहीं कि 2009 से 2017 तक निफ्टी नहीं बढ़ा है, ठीक है, लेकिन रिलायंस नहीं बढ़ा है। निफ्टी का सबसे टॉप वेटेज वाली कंपनी नहीं बढ़ी है, बिल्कुल भी नहीं बढ़ी है, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल से मैं उम्मीद करता हूँ भाई आप लोगों को समझ आ गया होगा मैं कहना कहना क्या चाह रहा हूँ। स्टॉक मार्केट इकट्ठा पैसा देगी और फिर खड़ा रखेगी, लेकिन ये इकट्ठा पैसा आपको मिलेगा कब? सवाल ये है, कब मिलेगा ये इकट्ठा पैसा? जब आप पूरे टाइम तक खड़े रहोगे, पूरे टाइम तक खड़े रहोगे, और जब इकट्ठा पैसा मिलने लगेगा ना तो उस दिन भी भागोगे नहीं, उस दिन भी भागोगे नहीं। अब क्या पिछले सात दिन में मेरा दिमाग खराब नहीं हो सकता था कि पिछले तीन महीने में जो प्रॉफिट आ गया है, मेरे ग्रुप में भी किसी का दिमाग खराब हो सकता है ना कि पिछले तीन महीनों में जो प्रॉफिट आया है, चार महीनों में, उससे ज़्यादा पिछले सात दिन में आ गया, अब ऐसा करता हूँ चार महीने ट्रेडिंग नहीं करता हूँ। कभी भी तो सोच सकता था ना मैं इस चीज़ को, ठीक है। अब चलो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, बजट डे के दिन हमारा परफॉर्मेंस क्या रहा है। हालांकि ये चीज़ें तो मैं आपके साथ लाइव भी शेयर करता रहता हूँ, लेकिन ठीक है, यहाँ पे देख लो बजट डे के दिन हमारा परफॉर्मेंस कैसा रहा है। बजट डे के दिन, जिस दिन सारे लोगों ने आपको मना किया था कि ट्रेडिंग मत करना आज, चलो मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखो, ये है बजट डे के दिन फोर थाउजेंड का, और यहाँ पे हमारा कैपिटल था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। इस परफॉर्मेंस के बाद मैंने कैपिटल बढ़ाया है, थर्टी थाउजेंड किया है कैपिटल को। चलो खैर, मतलब थर्टी थाउजेंड किया क्या है, हो ही गया ना थर्टी थाउजेंड, ट्वेंटी फाइव में चार जोड़ लो, हो गया ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। ठीक है, फिर अगले दिन और प्रॉफिट आ गया तो हो गया थर्टी थाउजेंड। तो किया नहीं है, हो गया है वो, बढ़ाया मैंने कुछ नहीं है, मैंने स्टार्ट से इसमें कुछ नहीं बढ़ाया, वो हो गया है। हाँ, एक बीच में एक स्टेप था टेन टू ट्वेंटी फाइव का, वो बढ़ाया था, और उसका रीज़न ये था कि मैंने सोचा कि यार लास्ट ईयर है मेरा, जब मैं शायद इंट्राडे कर पा रहा हूँ, नहीं तो फिर अब नेक्स्ट ईयर से तो अलगो से करूँगा क्योंकि जॉब है ऑफ कोर्स, ठीक है, तो मैं तो कर नहीं पाऊँगा, तो यार लास्ट ईयर है तो कर लेते हैं फिर सही से, है ना, इंट्राडे सही से कर लेते हैं, तो एक याद भी रह जाएगी कि मैंने खुद भी इंट्राडे ट्रेडिंग की थी। मतलब ये भी होना चाहिए ना, नहीं तो ऐसे तो फिर बाद में ये लगेगा कि यार अलगो, जो मेरा अलगो चल रहा है उसने किया है, मैं तो कर ही ना पाता। तो मतलब ये भी चीज़ होनी चाहिए, बताया, मतलब फ्यूचर में किसी को बताओ तो ये भी तो होना बात आपके पास बोलने की, नहीं मैं खुद भी कर लेता हूँ, ऐसा नहीं है कि कंप्यूटर ही करता है मेरे लिए, राइट। चलो खैर जो भी है, अब देखो ये बजट का दिन था, चार हज़ार का प्रॉफिट। लेकिन मैं इस दिन आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे मेरी बजाज फिनसर्व में जो क्वांटिटी थी ये चार चार दिखा रहा है क्योंकि मेरा काउंटर ट्रेड था। दोस्त बजट का ये जो प्रॉफिट आया ना, मुझे ऐसे नहीं आया है, ये जो प्रॉफिट आया ना मुझे ऐसे नहीं आया, ये सुबह मेरा हुआ था ग्यारह सौ का लॉस, और उसके बाद एंड तक मेरा हो गया था फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट, ठीक है, एंड तक हो गया था फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट। अब आप खुद दिमाग लगाओ, इंट्राडे में इंडेक्स जिस दिन पाँच पाँच परसेंट जिस दिन इंडेक्स भाग रहा है, हर स्टॉक परेशान है यहाँ पर सर्किट लगाने के लिए, ठीक है, उस दिन आ, आपने अगर इंट्राडे मिस कर दिया तो अब वैसा दिन दोबारा आएगा? आपको लगता है कि जिस दिन आप बाइंग साइड में हो और इंडेक्स पाँच परसेंट ऊपर भाग जाए, ऐसा हो सकता है क्या? भाई मैं तो दोनों साइड ही रहता हूँ, मैं तो सिंपल बता रहा हूँ, मैं तो दोनों साइड रहता हूँ। जिस साइड मेरा ट्रेड एक्टिव होता है दूसरी साइड काउंटर ट्रेड लगा होता है। तो यहाँ पे बजाज फिनसर्व में मेरी क्वांटिटी सिर्फ दो थी, प्रॉफिट 1538 आपको दिख रहा है, ठीक है, इससे ज़्यादा है उस दो क्वांटिटी का, लेकिन लॉस भी हुआ है, ठीक है। तो ये नेट आपको दिखा रहा है 1538, लेकिन आपको समझना ये है कि जो प्रॉफिट आया है ना, ये सिर्फ दो क्वांटिटी में आया है, ठीक है, और बाकी लॉस आया है। तो मैं मानता हूँ इसमें लगभग 250 लॉस हो गया होगा, तो यानी 1700 का प्रॉफिट, मतलब 800-900 पॉइंट मैंने बजाज फिनसर्व में अकेले लिए हैं इंट्राडे के अंदर, ठीक है। अब ये देखो आयशर मोटर, इसको तो यार निकालना है ना, लायक है स्टॉक, ठीक है। ये स्टॉक पता नहीं मार्केट 5% ऊपर है और स्टॉक को मतलब खून ही नहीं खोलता इसका। चलो खैर इसको निकाल दिया है मैंने, ठीक है। तो आईबुल हाउसिंग फाइनेंस, ये देखो ये 100 क्वान्टिटी दिखा रहा है क्योंकि ये पहले सेल हुआ था मॉर्निंग में और उसके बाद वो सेल हमारा लॉस में क्लोज हुआ, उसके बाद हमें प्रॉफिट हुआ, तो इसमें 532 का प्रॉफिट दिखा रहा है, लेकिन आपको पता है कि है इससे ज़्यादा, ठीक है, है इससे ज़्यादा, लेकिन ये क्यूमुलेटिव है, मतलब पॉकेट में इतना आया है, लेकिन एंड में हमारा जो ट्रेड था उसमें थोड़ा सा ज़्यादा हुआ होगा, मतलब एंड में जो हमारा ट्रेड था उसमें 5000, अ, व-, अ, कितना, रुको, ग्यारह सौ का लॉस, तो 5100 का प्रॉफिट लगभग, ठीक है। तो एंड में सब में 5100 के प्रॉफिट्स हुए हैं इनमें, जिनमें मैं खड़ा रहा हूँ, भागा नहीं हूँ, और मेरे साथ लोग भी खड़े रहे होंगे, मुझे पूरा यकीन है मेरे DEMAT GROUP के लोग खड़े रहे होंगे, और नहीं खड़े रहे हैं ना तो पाप लगेगा, फिर ज़िंदगी भर ऐसा दिन नहीं आएगा। चलो ये चीज़ थोड़ी बड़ी हो गई, नहीं कहनी चाहिए, लेकिन अब अगले महीने तक तो, अगले महीने तक, अगले क्वार्टर तक, ठीक है, हो सकता है अगले बजट तक तो ऐसा दिन नहीं आएगा, और अगले बजट पे खड़े रहेंगे वो, हो सकता है अगले बजट में लॉस हो जाए, ठीक है। तो यही है ना, जब आप छोटे-छोटे अपने एक्सपीरियंसेस लेके आप कुछ लर्निंग्स बनाते हो, तो यहाँ पे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बजट के दिन प्रॉफिट होता है, ठीक है, इस चीज़ को गलत मत समझना, ठीक है, कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बजट के दिन आ, कुछ भी अंधी क्वांटिटी मार दो, ये नहीं कह रहा हूँ मैं, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि जो कर रहे हो ना उसको रेगुलरली करो। देखो मारुति 3 क्वांटिटी यहाँ पे 352 का ही है, ठीक है। फिर श्री सीमेंट एक हमारा था, ये तो चलो छोड़ दो इसको, प्रॉफिट है तो मतलब ये, लेकिन स्ट्रैटेजी का नहीं था, ठीक है। State Bank of India S B I 1751 profit in 75 quantity. दोस्त कितने पॉइंट हो गए, कितने पॉइंट हो गए ये? 23 पॉइंट्स इन एस बी आई, कितना 23 पॉइंट्स इन एस बी आई। अब लेके दिखाओ किसी इंट्राडे में, अब बजट के दिन मिस किया होगा ना ट्रेड अगर किसी ने, लेके दिखाओ अब इंट्राडे में 23 पॉइंट। एस बी आई में ना 23 पॉइंट कमाने में एक महीना लग जाएगा, लगातार इंट्राडे करोगे एक महीना तब जाके 23 पॉइंट कमा सकते हो जितना एक दिन में आया है। तो ये यही होता है पूरे साल का प्रॉफिट। अब देखो ना, बता रहा हूँ ना, 8 साल का जो ये जो भड़ास निकाली है रिलायंस ने, ये जो ब्रेकआउट रिलायंस में आया है, जो भागा है, ये 8 साल का इसकी जो भड़ास थी ना कि इसको, इसको कैद कर रखा था लगभग 8 इयर्स के लिए, इसलिए भगा है ये, इसलिए भागा है ये। मतलब क्या कहने, कहने का मतलब क्या है कि पिछले 4 साल के अंदर रिलायंस ने रिटर्न दिए हैं लगभग 12 सालों के, क्योंकि इसको सी ए जी आर तो अपना उतना ही रखना है ना भाई, अच्छी कंपनी है, नंबर 1 कंपनी है, तो सी ए जी आर तो रखेगी ना निफ्टी से अच्छा, 20% का लगभग 15 से 20% के बीच में सी ए जी आर तो मेंटेन करेगी ना लॉन्ग टर्म का।
ठीक है, वो तो इसको दिखाना है, वो तो इसका अकाउंट है, वो तो बैलेंस इसको करना ही है, ठीक है। तो ये लगभग इसने पिछले चार साल में पिछले बारह साल का रिटर्न दिया है, ठीक है। जो बंदा इन आठ सालों में से खड़ा रहा होगा ना और यहाँ पे भाग गया होगा, उसका सोचो क्या हुआ होगा, ठीक है। चलिए, मुझे लगता है इतना बहुत है और इससे ज़्यादा नहीं कहना चाहिए। मुझे लगता है अभी तक जिसको समझना होगा वो समझ गया होगा। तो कहने का मेरा मतलब बस ये है, ये जो एक लाइन है वही कहना चाह रहा हूँ मैं कि यार कहाँ गया पेंट, कहाँ गया, हाँ, कि स्टॉक मार्केट इकट्ठा पैसा देगी और कब देगी वो आपको नहीं पता है, ठीक है। आपको जो बड़ा पैसा है वो स्टॉक मार्केट कब देने वाली है, जैकपॉट कब आपको लगने वाला है, कोई नहीं कह सकता, ठीक है। वो कोई भी टाइम हो सकता है, वो हो सकता है कोई मेजर इवेंट का टाइम हो, वो हो सकता है कि आ, कोई ऐसा टाइम हो जब आपने सोचा भी ना हो, ठीक है। और अक्सर ऐसा ही होता है कि जिस टाइम आपने एक्सपेक्टेशन नहीं की होती है, और इवन मैं भी आपको बोलूँ तो ऐसा नहीं है दोस्त कि मैं आ, खुद बहुत बड़ा ज्ञानी हूँ, ठीक है, या खुद मुझे बहुत कुछ आता है, ऐसा नहीं है। मुझे पता है मेरे काफ़ी ज़्यादा व्यूअर्स ऐसे हैं आ, जो मुझसे भी ज़्यादा जानते हैं, टेक्निकल मुझसे भी ज़्यादा जानते हैं, चीज़ों को मुझसे भी अच्छे से समझते हैं, बट फ़र्क ये है कि मैं जो करता हूँ मैं उसमें कॉन्फिडेंट रहता हूँ, बस यही डिफरेंस है। मैं जो करता हूँ मैं उसमें कॉन्फिडेंट रहता हूँ। और मॉर्निंग में भी बजट जो डे था उसमें मॉर्निंग में भी मुझे कुछ लोगों का मैसेज आया था DEMAT GROUP से कि सर आज ट्रेड करना है या नहीं करना है। और रिप्लाई देते वक्त मैं भी सोच रहा था कि क्योंकि पिछले बजट की जो मेमोरीज़ हैं वो ताज़ा हैं, और पिछले बजट में मुझे लॉस हुआ था। आ, कितने का लॉस हुआ था मुझे, लगभग हुआ था उस टाइम मेरा कैपिटल इंट्राडे में बहुत कम ही रहता था, ठीक है। मेरा मैक्सिमम रहता था स्विंग में और इन्वेस्टमेंट में। कैपिटल कम रहने का रीज़न ये था कि भाई आप इंट्राडे ट्रेडिंग तब कर सकते हो अगर आप सिस्टम में आ, सामने बैठे हो। अगर आप क्लास अटेंड कर रहे हो तो आप क्या करोगे इंट्राडे में भाई। तो बजट के दिन जो लास्ट हमारा यूनियन बजट था, मुझे लगता है मुझे लगभग फाइव हंड्रेड टू सिक्स हंड्रेड ऐसा कुछ ही लॉस हुआ होगा। बट वही है कि अब जब आपके पास कुछ है नहीं इंट्राडे में करने को, आपका कैपिटल कम है, तो टोल तो वो लगता ही है ना, ठीक है। अब मान लो तीस हज़ार कैपिटल पे किसी के लिए चार हज़ार प्रॉफिट ठीक है, तो वही अगर कैपिटल तीन हज़ार हो जाता है तो उसके लिए चार सौ का लॉस भी बड़ा है ना, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, तो चीज़ें तो मेरे मन में भी थी, लेकिन बस यही था कि हम गलत हो जाए इस बात को सोच के हम डर जाएं और एनालिसिस ना करें और ट्रेड ना करें, तो ऐसे कैसे चलेगा, है ना। तो बस यही चीज़ मैंने सोची और इसी चीज़ को मैंने समझा और मैंने कहा कि यार ट्रेड करो, कोई दिक्कत नहीं है, और कुछ होगा तो देखा जाएगा, कुछ होगा तो देखा जाएगा ना, एक ही दिन तो है, ठीक है। मैक्सिमम क्या होगा, आपने जो स्टॉप लॉस लगाया सिस्टम में वो रहेगा, जो आपने स्टॉप लॉस लगाया वो हो जाएगा, उससे ज़्यादा तो कुछ होगा नहीं, ठीक है। तो ये हमारी वहाँ पे आइडियोलॉजी थी, यही कॉन्फिडेंस लेवल है दोस्तों। आपको अपनी स्ट्रैटेजी पे बिलीव कितना है। अब देखो उस दिन मन बहुत लोगों का था हम ट्रेड ना करें, अब देखो रिलायंस यहाँ पे फ्लैग बनाया है वो वीकली चार्ट में, ध्यान रखना, ठीक है। तो उस दिन मन बहुत लोगों का था कि आज ट्रेड ना करें, आज तो पक्का लॉस होगा, ठीक है, मतलब आज तो हंड्रेड परसेंट लॉस होगा। जिस दिन ऐसा हो जाए ना उस दिन ट्रेड मत छोड़ना कभी, जिस दिन ऐसा हो जाए। तो मेरे मन में यही चीज़ थी कि यार नहीं आज ऐसा हो रहा है ना, आज ट्रेड नहीं छोड़ना है, ठीक है। तो ध्यान रखना है इस बात का आपको, और इस बात का ज़रूर ध्यान रखना। और ये चीज़ हर चीज़ पे वैलिड है, इंट्राडे में भी वैलिड है, स्विंग में भी वैलिड है, इन्वेस्टमेंट में भी वैलिड है, ठीक है, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक वैलिड है, ठीक है, स्टॉक स्पेसिफिक वैलिड है। अब बात ये होगी कि कुछ लोग तो पैसा रेगुलरली कमा रहे हैं स्टॉक मार्केट से, तो वो कैसे कमा रहे हैं अगर मार्केट बहुत टाइम तक खड़े रखेगी? तो वो चीज़ आपको समझने के लिए ये समझना होगा कि कैसे, ठीक है। अब कोई बंदा अगर यहाँ पे रिलायंस, अब रिलायंस नहीं चला लेकिन निफ्टी चला, तो मतलब ये हुआ ना कि निफ्टी के बाकी स्टॉक्स ने रिटर्न दिए। तो कोई बंदा अब रिलायंस पे ही अटका हुआ है तो वो पैसे नहीं कमाएगा यहाँ से, वो बाकी स्टॉक्स में मूव कर जाएगा तो वो कमाने लग जाएगा। तो बस इसी चीज़ को समझना है, मार्केट को जो फेजेस हैं उनको समझना है, डिफरेंट डिफरेंट टाइम में मार्केट के किस सेगमेंट के अंदर, मार्केट के किस सेगमेंट के अंदर स्ट्रेंथ आ रही है, किस सेगमेंट के अंदर वीकनेस आ रही है, कहाँ पे आपको ट्रेड अच्छा मिल सकता है, इसी चीज़ को आपको समझना है। और इस चीज़ को आप समझ के अगर ट्रेड करोगे तो आपके लिए वो ट्रेड बहुत अच्छा बनेगा, वो बहुत बढ़िया ट्रेड आपके लिए बनेगा, ठीक है। चलो तो उसके बाद मैं आपको म्यूचुअल फंड के जो रिटर्न्स हैं वो दिखा देता हूँ। और कैलकुलेट मैंने ऑलरेडी उनको करके रखा हुआ है, मतलब परसेंटेज सी ए जी आर जो है वो ऑलरेडी निकाल के रखी हुई है। आ, उसका रीज़न ये है कि आ, मैं आ, बस पिछली बार मैंने आपको समझा रखा था, आ, दिखा देता हूँ एक बार वो वीडियो भी मैं। तो हम्म, तो इधर देखो यार, नॉइज़ बहुत आ रही है, चलो कोई बात नहीं, अब क्या कर सकते हैं, ठीक है। ये प्रॉब्लम तो रहेगी जब तक घर में हूँ। तो कहाँ गई प्लेलिस्ट, कहाँ गई ये वाली। तो इसमें ये वाली जो वीडियो इसमें मैंने सी ए जी आर की कैलकुलेशन कैसे करते हैं एस आई पी के केस में, वो मैंने आपको यहाँ पे दिखा रखी है इस वीडियो में। बाकी मैं इसका एक पाइथन प्रोग्राम भी बना दूंगा तो कैलकुलेशन काफ़ी ईजी हो जाएगी उसके बाद। बहुत बड़ा काम नहीं है, लेकिन ये है कि मैनुअल कैलकुलेशन करना थोड़ा सा टफ है बिकॉज आपकी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन बनती है। तो ये है मेरा फंड, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड लगभग है ये, और इसमें जो इसके अंदर जो इन्वेस्टमेंट है वो है ट्वेंटी टू थाउजेंड का। तो बहुत ही जल्दी मैं आपको इस चीज़ को भी दिखा देता हूँ। ये देखो twenty nine thousand nine sixty six minus twenty two thousand, तो लगभग सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड कुछ का एब्सोल्यूट रिटर्न है मेरा। तो यहाँ पे मैंने एक जीपी बनाई हुई है कि मेरा जो पहला हज़ार रुपये लगा था वो लगभग बाईस महीनों के लिए यहाँ पे है, लगभग ट्वेंटी टू मंथ्स हो गए, हाँ ट्वेंटी टू मंथ्स हो गए, ठीक है। जो सेकंड इंस्टॉलमेंट गई थी वो ट्वेंटी वन मंथ्स के लिए लगी हुई थी मार्केट के अंदर, थर्ड वाली ट्वेंटी के लिए, ऐसी नाइनटीन वाली जो है वो तीन के लिए, तीन महीनों के लिए लगी हुई है। मतलब इसका जो सम आ रहा है वो देखो ट्वेंटी थ्री आ रहा है, twenty plus three twenty three, two plus twenty one twenty three, twenty two plus one twenty three.
नाइनटीन प्लस फोर है ये, और ये है twenty plus two, sorry three, ठीक है। और उसके बाद इसको डॉट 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 करके इसको वो हम कंटिन्यू करेंगे तो हमारा आ जाएगा कि लगभग जो हमारी ट्वेंटी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है, ठीक है, जो ट्वेंटी फर्स्ट है it was invested for two months, ठीक है, इस तरीके से कुछ आ जाएगा और ट्वेंटी सेकेंड वन मंथ के लिए आ जाएगा। तो वो सारी चीज़ें हैं। तो जो हमारा इंटरेस्ट रेट है वो किसी भी एक पे अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो थाउजेंड इंटू एक्स, इसको थोड़ा सा एडिट कर देता हूँ मैं, इसको कर देता हूँ ट्वेंटी टू, ठीक है, इसको कर देता हूँ ट्वेंटी वन, तो ऐसे चलता जाएगा, मतलब ट्वेंटी टू से ट्वेंटी वन और डॉट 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 तक फाइनली वन तक आ जाएगा, ठीक है, फाइनली ये आ जाएगा कहाँ तक, वन तक आ जाएगा। तो चलो ठीक है, इसको सही कर दिया, ठीक है। तो इंटरेस्ट जो टोटल है thousand x by hundred common आ गया, twenty two plus nine plus twenty, twenty two plus twenty one plus twenty plus nineteen dot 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 one, तो ये है sum of first ten natural numbers. इसके आगे मैंने कैलकुलेट कर रखा है। तो sum of first ten natural numbers आप निकालोगे, देखो ये मेरा टोटल इंटरेस्ट आया है, मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट का सी ए जी आर अपना निकालना चाह रहा हूँ यहाँ पे। तो सी ए जी आर के लिए sum of first ten natural numbers आ गया, sum of first twenty two natural numbers is twenty two into twenty three by two, ठीक है, that's n square plus one by two, ठीक है। तो इंटू में जो भी हमारा पहले था, ठीक है, principal into rate into upon में हंड्रेड, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपके पास जो एक्स आएगा वो लगभग आएगा पर मंथ। पर मंथ निकालना इसलिए ज़रूरी है बिकॉज एस आई पी के अंदर, हाँ पर ईयर भी डायरेक्टली निकाल सकते हो आप, ठीक है, लेकिन एक ये आ गया कि हमारा पर मंथ लगभग हमें इतना सी ए जी आर, इतना रिटर्न मिल रहा है, सिंपल इंटरेस्ट है ये, ठीक है। फिर हमारा आ जाएगा कि thirty seven point seven eight percent का आपको सिंपल इंटरेस्ट मिला है, अगर आपको ये अमाउंट मिला है फाइनली इतने प्रिंसिपल के साथ, ठीक है। तो thirty seven point seven eight percent का जो सिंपल इंटरेस्ट है वो एक्चुअली में इक्विवेलेंट होता है thirty two point four nine percent compound interest के। अब आप यहाँ पे कहोगे कंपाउंड इंटरेस्ट तो बड़ा होता है तो ये कम क्यों हो रहा है? दोस्त कम इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे प्रिंसिपल जो हमने रखा है या हमने जो प्रॉफिट रखा है, मतलब हमने निकाला है कि ये जो प्रॉफिट आया है लगभग सेवन एट थाउजेंड का, अगर बाईस हज़ार के कैपिटल पे इतना प्रॉफिट आना है बाईस महीनों के अंदर, तो इस प्रॉफिट के आने के लिए कितना इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट हमें चाहिए होगा। तो हमें सिंपल इंटरेस्ट ज़्यादा चाहिए और कंपाउंड इंटरेस्ट कम चाहिए इतना रिटर्न आने के लिए। तो मतलब हमने रिक्वायरमेंट जो है वो निकालने की कोशिश की है यहाँ पे, राइट। तो इसलिए कंपाउंड इंटरेस्ट कम आया है, या फिर आप कह लो कि सिंपल इंटरेस्ट में वही सेम प्रॉफिट कमाने के लिए आपको ज़्यादा रेट ऑफ रिटर्न चाहिए बजाय कंपाउंडिंग के, ठीक है। तो just goes to show you the power of compounding in just two years.
ठीक है। तो एस आई पी अगर नहीं कर रहे हो यार तो फिर क्या कर रहे हो मार्केट के अंदर ना, मतलब और तो कुछ कहूँगा नहीं। अब इस पर एक घंटे का तो पूरा वेबिनार ही लिया था मैंने, ठीक है। तो नहीं देखा है उसको भी देखो, नहीं देखा है तो उसको भी देखो। इस पर तो एस आई पी पे तो हमारा ना लंबा सा वेबिनार है, लंबा सा लेक्चर है और इसमें चीज़ें भी बताई हुई हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि, और मैं तो अगर मेरे पास दोबारा चॉइस हो ना तो मैं म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट ही ना करूँ। अ, मैं सीधे डायरेक्टली, अ, जो इक्विटी मार्केट है उसी में पैसे अपने एस आई पी के फॉर्म में इन्वेस्ट करूँगा। ये देखो, ये वाली वीडियो है, ठीक है, देखो चलो। तो म्यूचुअल फंड अब इसमें लॉक इन पीरियड है, तो लॉक इन पीरियड के बाद ही निकलूँगा मैं, लेकिन वही है कि आपके लिए मैं रिकमेंड यही करूँगा कि आप म्यूचुअल फंड में मत जाओ, ठीक है। आप कोशिश करो डायरेक्ट इक्विटी मार्केट में रहने की। और अगर मेरा चैनल देख रहे हो स्टार्ट से तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इतना आपको नॉलेज है कि आप डायरेक्टली इक्विटी में ट्रेड कर सकते हो। लेकिन एस आई पी का मतलब एस आई पी है, इन्वेस्टमेंट है। अब लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, अब वही है ना कि आ, सर टाटा स्टील ख़रीदा है, सर रिलायंस ख़रीदा है, अच्छा किस आ, कितने टाइम के लिए ख़रीदा है, इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, सबके रिप्लाई ऐसे ही आते हैं। लेकिन फिर वही है कि तो तीन दिन मार्केट गिर गई, उसके बाद सर बेच दूँ क्या, निकल जाऊँ क्या, एग्जिट कर लूँ क्या, ख़त्म हो जाएगी क्या कंपनी। अरे भाई तीन दिन मार्केट गिरी है, ठीक है, और मतलब क्या बोले, चलो मार्केट की बात करनी है ना मैं। ये देखो, ये बजट का दिन था, ठीक है, ये बजट का टाइम था। इसकी बात हमने गेम स्टॉप वाली वीडियो में भी की थी थोड़ी, तब भी मैंने कहा था कि भाई जा सकता है नीचे जाने को तो ठीक है, चार्ट्स में दिख रहा था कि नीचे जा सकता है, लेकिन बजट के एंड तक तो मैं रुकूंगा, ये बात मैंने कही थी, ठीक है। और उसके बाद Discord पे आप लोगों के लिए मैंने मैसेज भी डाला था बजट के लगभग थोड़ा सा पहले, ठीक है, हमारा जो बजट आया था उसके लगभग एक दिन पहले मैं रात में इसको एनालिसिस कर रहा था, पिछले कुछ जो बजट्स थे उनका डेटा निकाल के देख रहा था। हालांकि मैं इसकी वीडियो आप लोगों के लिए नहीं बना पाया तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, ठीक है। लेकिन मैंने एक शीट पे पिछले कुछ बजट्स का जो एनालिसिस था, जो डेटा था, उसको समझा था कि बजट के बाद पहले, बजट के पहले का जो मूवमेंट है और जो बाद का मूवमेंट है मार्केट का, उसमें क्या कोरिलेशन है। मतलब बजट के पहले अगर मार्केट गिरता है तो मैं थोड़ा सा आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि बजट के पहले अगर मार्केट गिरता है तो मैक्सिमम चांस है कि मार्केट बजट के बाद ऊपर जाएगा, और वहीं अगर बजट के पहले मार्केट ऊपर जाता है तो फुल ही चांस है लगभग कि मार्केट नीचे जाएगा। मतलब ऐसा तो मुझे नहीं दिखा कहीं भी कि मार्केट अब यहाँ पे, पता नहीं कौन सा मैसेज है, ठीक है, ये फरवरी टू है, तो मेरा मैं आ, मैंने आपको दिया होगा ये जनवरी में, हम्म ये देखो लगभग एक फरवरी रात है ये, ठीक है, रात का टाइम है ये। टाइम कहाँ आता है यार इसमें, क्या टाइम नहीं आता? ऐसा तो नहीं हो सकता। चलो खैर, मोबाइल पे तो आता है, इस पे नहीं आ रहा क्या?
खैर मोबाइल पे देख लेना, मोबाइल पे तो पक्का टाइम आता है। खैर मैंने आपको रात में ये मैसेज दिखाया आफ्टर बजट मार्केट में शो बुलिशनेस, ठीक है। और हाँ, इसके साथ कंडीशन ये थी कि बस टैक्स स्ट्रक्चर में गवर्नमेंट कुछ चेंज ना करे। तो अगर मार्केट बजट के बाद ऊपर गया है ना, तो उसका रीज़न बस यही है कि टैक्स स्ट्रक्चर में कुछ चेंजेस नहीं हुए हैं, ठीक है। अगर चेंजेस होते हैं ना तो मार्केट फिर आगे क्रैक करता, ठीक है। तो अब देखो क्या करना है। देखो जिस स्पीड से मार्केट ने यहाँ पे रिकवरी की है और जिस स्पीड से मार्केट अपने लाइफ टाइम हाई की तरफ दोबारा भागा है ना, इसका मतलब यह है कि मार्केट को नीचे तो जाना ही नहीं है, ठीक है। मार्केट को नीचे नहीं जाना है। एक करेक्शन मार्केट को पेंडिंग था जो मार्केट को पूरा करना था, जैसे ये जो बुलिश मूव थी इसके बाद करेक्शन एक मार्केट ने यहाँ पे दिखाया है, ठीक है। ये जो पूरी बुलिश मूव है एक्चुअली, ये जो पूरा ही ट्रेंड है, ठीक है, एक करेक्शन मार्केट को चाहिए था और उसके लिए मार्केट अपने रीजंस जो है वो ढूंढ लेता है, किसी रीज़न से मार्केट करेक्शन अपना कर लेता है। तो देखो यहाँ पे जो ट्रेंड लाइन है, अगर आप इसको बनाओगे इस पॉइंट को छोड़ के, इस पॉइंट से इस पॉइंट को कनेक्ट करो और इस पॉइंट से इस पॉइंट को कनेक्ट करोगे तो भी आप देखोगे ये ट्रेंड लाइन के ऊपर ही रहे, ठीक है। तो अब करना क्या है, देखो दोस्त, पहली चीज़ ये है कि हर टाइप के investors मेरी वीडियो को देखते हैं, तो हर प्रकार के investors के लिए बात करेंगे। पहले अगर आप ऐसी कैटेगरी में हो जिसने पहले ही मार्केट में एक लोअर लेवल पे बाइंग कर रखी है, तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, ठीक है। दूसरा अगर आप, हाँ ऐड कर सकते हो अगर चाहो तो। दूसरा अगर आप ऐसी कैटेगरी में हो जिसने अभी तक मार्केट में कुछ नहीं किया है या मार्केट में नए आए हो, ठीक है, या फिर आपने नए नहीं हो लेकिन आपने पहले बाइंग नहीं की है, ठीक है, बहुत बुरा किया है लेकिन चलो कोई बात नहीं। बुरा क्यों कह रहा हूँ, देखो बुरा इसलिए किया है आपने क्योंकि अब क्या लगता है आपको, जैसा मैंने बताया ना, मार्केट इकट्ठा पैसा देता है फिर काफ़ी टाइम खड़ा रखता है। ये देखो, देखो इसको लोड होने दो, पहले लोड होने दो चार्ट को, फिर दिखाता हूँ आपको, और फिर से इसको वीकली चार्ट पे ही समझा पाऊंगा मैं, ठीक है। मार्केट इकट्ठा पैसा देता है फिर काफ़ी टाइम खड़ा रखता है। ये देखो, ये मार्केट का एक बड़ा ट्रेंड है। ये लगभग 2008 का क्रैश है, उसके बाद मार्केट ऊपर आया, फिर थोड़ा सा यहाँ पे सपोर्ट लेके ये वापस गया, ठीक है। और ये देखो यहाँ पे मार्केट ने फाइनली ब्रेकआउट किया है। लगभग 2014 से 2019 तक हमारा मार्केट कितना हो गया है यार, डबल हो गया है, ठीक है। निफ्टी के लिए बड़े रिटर्न्स हैं। खैर लगभग 2019 से 2020 तक मार्केट डबल हो गया, उसके बाद मार्केट में क्रैश आया था, ठीक है। उसके बाद हालांकि उससे क्रैश आने से कुछ टाइम पहले तक मार्केट लगभग खड़ा रहा है, एक चैनल के अंदर रहा है, ठीक है। ये अगर कोई बनाए तो एक चैनल है ये, ठीक है। तो और ये है ट्रेंड लाइन इस चैनल की, ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई है, एक लॉन्ग टर्म की वीकली चार्ट की ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई है। आपको दिमाग लगाना है ना, निकलना है वहाँ पे, ठीक है। हमने तो निकलवाया था, पता नहीं आप निकले या नहीं। खैर अब देखो यहाँ पे जो मार्केट ने अपने बॉटम से अगर बात की जाए 7502.7 का लेवल, और यहाँ पे जो टॉप है मार्केट का, आज भी लाइफ टाइम हाई पे क्लोजिंग है 14,800। तो यहाँ से मार्केट हो गया है लगभग 200 पॉइंट दूर है डबल होने से, 200 पॉइंट दूर है डबल होने से। तो ये जो टाइम है, ये जो मार्केट ने एक साल में मार्केट डबल हुआ है, ठीक है, ये जिस स्पीड से मार्केट गया है, अब देखो यहाँ पे ये ट्रेंड कंटिन्यू है, ठीक है, यहाँ पे तो ये ट्रेंड कंटिन्यू है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो टाइम है आपके लिए ना, लगभग अब कितने टाइम तक होगा, मान लो थ्री इयर्स की बुल मार्केट है हमारी अभी, बहुत लंबी बहुत बड़ी बुल मार्केट, तो 2020 हो गया, 2021 और 2022, ठीक है, 2022 तक अगर हमारी बुल मार्केट है लेट सपोज, तो 2022 के बाद फिर मार्केट क्या करेगा, खड़ा रहेगा ना, या फिर कुछ टाइम नीचे रहेगा। मतलब हो सकता है कि एक ऐसा चार पाँच साल का भी फेज आ जाए जब मार्केट हमारा कुछ बड़ा परफॉर्म नहीं कर रहा, तो अब वहाँ पे क्या, क्या होगा आप समझो। एक पर्सन जो अभी से मार्केट में इन्वेस्टेड है और जो तब भी मार्केट में इन्वेस्टेड रहेगा, उसके लिए उसका जो नेट सी ए जी आर है निफ्टी का, अब देखो निफ्टी ने यहाँ पे लगभग डबल हो गया है, तो मतलब निफ्टी ने हंड्रेड परसेंट के रिटर्न्स दे दिए हैं आपको एक साल के अंदर, निफ्टी ने हंड्रेड परसेंट। तो निफ्टी को तो बैलेंस करना है ना, उसका तो पंद्रह परसेंट पे रहना है ना, जो उसका रिटर्न का रेट है सी ए जी आर जो है, तो उसके लिए वो क्या करेगा, कुछ साल वो खड़ा हो जाएगा, कुछ साल वो रुक जाएगा, ठीक है, लेकिन उससे पहले वो अपनी बुलिशनेस आपको फिर अच्छे से दिखाएगा उससे पहले, ठीक है। तो बस यही चीज़ मैं कह रहा हूँ कि अगर को ये जो रिटर्न्स आपको अभी जो दिख रहे हैं ना मार्केट के अंदर, वो रिटर्न्स पिछले कुछ सालों के हैं और अगले कुछ सालों के भी हैं, राइट, जो मार्केट इकट्ठा दे रहा है आपको। अब इस टाइम जो मार्केट से दूर है, जो ट्रेड नहीं कर रहा है, फिर उसको कैसे मिलेंगे वो पैसे, ठीक है। फिर वो आएगा, बाद में आएगा, वो खड़ा रहेगा, वो रुके रुका रहेगा, फिर वेट करे वो। तो अब देखो, लेकिन अब ये चीज़ आपको कब मिलेगी, ये चीज़ आपको कब मिलेगी? यहाँ पे कोई सपना आएगा क्या कि यहाँ पे बाइंग करना है, या यहाँ पे सपना आएगा, या यहाँ पे सपना आएगा, ठीक है, या ब्रेकआउट हो जाएगा तो उसके बाद सपना आएगा क्या आपको कि यहाँ पे बाइंग करना है? ऐसा तो नहीं है, ठीक है, ऐसा तो नहीं है। तो क्या होगा कि आपने जब लगभग इसमें कंसिस्टेंटली एस I P basis पे इन्वेस्ट किया होगा ना, इवन मैं तो कह रहा हूँ मेरा जो म्यूचुअल फंड है ना उसमें टॉप पे भी मेरे पैसे लगे हैं, ठीक है। मैंने जो आपको दो हज़ार, मैंने आपको दो साल का बताया ना, बाईस महीने का, मैंने इसको स्टार्ट किया था अपने म्यूचुअल फंड को मार्च 2019 में। अब देखो 2019 पे आ जाओ और ये आ जाओ मार्च पे, कहाँ गया मार्च, ये देखो ये है मार्च 2019। देखो मार्केट का क्या, 11,400 के लेवल से मैंने स्टार्ट किया एस I P, यहाँ पे भी की, यहाँ पे भी की, यहाँ पे भी की, यहाँ पे भी की, हर महीने लगभग एस I P की है इस। और सोचो अब मेरे मार्च 2019 से लेके मेरे जो पैसे लगे हैं मार्च 2020 तक, फर्स्ट वन ईयर तो मेरे जो पैसे लगे हैं ना म्यूचुअल फंड में, उस पूरे टाइम मार्केट साइडवेज रहा और टॉप पे साइडवेज रहा है। उसके बाद मार्केट क्रैक हो गया है, उसके बाद मार्केट क्या हुआ है, क्रैक हो गया है। मतलब समझो आधा फंड मैं आधा इन्वेस्टमेंट कर चुका हूँ और मार्केट गिर गया है। और ये जो बचे कुछ रिटर्न्स है ना, वो बस आधे जो बचा हुआ आधा इन्वेस्टमेंट आया है और उसमें जो रिटर्न <laughs> रिकवरी हुई है उससे है।
तो आप समझो इस बात को, आप इस बात को समझो। जब आप इन बातों को कभी-कभी समझाना मुश्किल होता है, लेकिन जब आप लगाना उसको शुरू करोगे, एक एक्सेल शीट बना के डेटा को समझने की कोशिश करोगे, तो आप इन चीज़ों को समझ पाओगे कि मैं आपको कहना क्या चाह रहा हूँ। अब यहाँ पे जो रिटर्न्स आए हैं इस रिकवरी के अंदर, वो इस वजह से आए हैं कि देखो पहले जो मैंने लगाया था वो तो पॉजिटिव हो गया सारा का सारा, और बाद में जो लगाया वो ज़्यादा पॉजिटिव हुआ, ठीक है। या फिर कुल मिला के मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, एक लाइन से एंड करते हैं इस वीडियो को, और वो लाइन वीडियो का थंबनेल भी होगा। 80, शायद आपने, मुझे नहीं पता, एक बुक है बहुत अच्छी 80-20 PRINCIPLE पे, इसको PARETO PRINCIPLE भी कहते हैं शायद, मुझे कंफर्म नहीं है तो मैं नहीं लिखता हूँ। एक बुक है बहुत अच्छी 80-20 PRINCIPLE पे, या द 80-20 रूल, ठीक है। रूल ये है कि 80% ऑफ योर सक्सेस या प्रॉफिट्स या अचीवमेंट्स या कुछ भी, uh, मैं लिख ले रहा हूँ इसको सक्सेस लिख ले रहा हूँ, 80% of your success comes from 20% of your efforts, ठीक है। ये रूल है 80-20 रूल, ठीक है। और ये 80-20 सिर्फ इसी में नहीं लगता, बहुत चीज़ों में है ये। इवन स्टॉक मार्केट पे तो मैंने इस रूल को काफ़ी बार देखा है। 80% of the move that comes in the stocks will come in 20% of the times, मतलब 20% ऑफ द टाइम कहना चाहिए, हाँ ठीक है। मतलब अगर 10 साल है मार्केट तो 10 का हो गया अब यार, हाँ 20% हो गया 2 इयर्स, तो जो 80% मूवमेंट आनी है निफ्टी में वो 2 साल में ही आ रही है, ठीक है। अब कोई अगर समझ पाए कि वो कौन से 2 साल होंगे तो फिर तो वो भगवान ही बन जाए, ठीक है। तो हमें क्यों हर टाइम मार्केट के अंदर रहना है, हमें क्यों पूरे टाइम मार्केट के अंदर खड़ा रहना है? क्योंकि हमें पता है कि मार्केट इकट्ठा पैसा हमें देने वाला है, लेकिन कब देने वाला है हमें नहीं पता, कब देने वाला है हमें नहीं पता। वैसे ही लाइफ में भी दोस्त आप एफर्ट्स तो 100% ही करते होगे किसी चीज़ में भी, लेकिन आपका कौन सा एफर्ट है जो आपको वहाँ पे, अ, जॉब दे देगा या आपको एक अच्छा प्रमोशन दे देगा, वो आपको नहीं पता। इसलिए आपको सारे एफर्ट देने होते हैं। अब मैं अपनी ही जॉब की अगर बात करता हूँ तो ई एक्सएल एनालिटिक्स में अगर मेरी जॉब लगी है तो मैं जो सबसे बड़े जो अपने एफर्ट्स मानता हूँ जिनकी वजह से मेरी जॉब लगी है, शायद वो र-, अ, रही होगी एक मशीन लर्निंग का ऑनलाइन कोर्स जो कि मैंने एन आई टी जे की, अ, के द्वारा जो स्पॉन्सर्ड कोर्स था वो किया था, ठीक है। उसके अलावा मुझे लगता है Upstox के साथ मेरा जो एसोसिएशन, लेकिन, अ, ये बहुत पुराने एसोसिएशन नहीं रहे हैं ये, ठीक है। ये मशीन लर्निंग का कोर्स मैंने कब किया है, ये किया है 2021 में, ठीक है। ये जो Upstox के साथ एसोसिएशन है मेरी लगभग 2019 से है कि 18 से है, नाइनटीन, 19 से है, नाइनटीन से, इसको याद करना पड़ेगा मुझे, शायद एटीन से है, शायद एटीन से है। चलो मैं कंफर्म करूँगा, पता नहीं एटीन या नाइनटीन में है, कभी नाइनटीन लिख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद और जो चीज़ें थी जो मैंने इंटरव्यू की प्रिपरेशन की, लगभग इंटरव्यू के एक हफ्ते पहले जो मैंने प्रिपरेशन की, जो मैंने ना की होती तो सब बर्बाद हो जाता। मेरे एट्टी परसेंट एफर्ट का कोई मतलब नहीं रहता अगर वो मैंने उस वन वीक में नहीं की होती। बस ये चीज़ें। और बाकी जो हाँ बचपन से मैं रहा हूँ वो तो चीज़ें हैं ही, जैसे आपका टेंथ का एग्ज़ाम, ट्वेल्थ का एग्ज़ाम, बट वो एक साल ही का टाइम रहा है, ठीक है। अब देखो वहाँ पे भी उन्होंने दिखा दिया आपके दस क्लासेस में से बस दो क्लासेस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दस नहीं बोलना चाहिए, बारह को बोलना चाहिए, ठीक है, जो भी है। तो ये चीज़ें हैं। इस वीडियो से अगर आपको कुछ लेके जाना है तो आपको ये लेके जाना है कि ये है मेरे ट्वेंटी परसेंट एफर्ट्स, कुछ और चीज़ें भी होंगी, आ, होंगे जो बाकी ट्वेंटी परसेंट में आ जाएंगे, बट कहने का मतलब ये है ना कि मेरी जो सक्सेस है वो इन्हीं पे डिपेंड करती है। अब इसके अलावा चीज़ें मैंने काफ़ी की हैं और मुझे ये नहीं पता है क्यों की हैं इतनी ज़्यादा चीज़ें, क्योंकि मुझे ये नहीं पता है कि मेरे कौन से एफर्ट्स मुझे सक्सेस दिलाने वाले हैं, ठीक है। मुझे नहीं पता है कि जो इंटरव्यूअर है उसको मेरा Upstox से एसोसिएशन पसंद आ जाएगा, उसको मैंने मशीन लर्निंग मॉडल्स पे काम किया है वो पसंद आ जाएगा, या मेरी जो इंटरव्यू की प्रिपरेशन है वो काम आ जाएगी। मुझे क्या पता था भाई, वो तो कुछ भी पूछ सकता था ना। मैं तो इंटरव्यू में अगर बैठा हूँ तो जो मेरे इंटरव्यूअर हैं वो तो मुझसे कुछ भी पूछ सकते थे, ठीक है। बट उन्होंने ये चीज़ें पूछी तो ये चीज़ें मेरे काम आ गई ना, बाकी चीज़ें नहीं आई। तो वैसे ही लाइफ में भी हमें नहीं पता होता कि हमारे साथ आगे क्या होने वाला है, बट उसके लिए जो प्रिपरेशन आपने की है वो आपने ट्वेंटी परसेंट एफर्ट्स के साथ ही की होगी। मतलब आपके जो हंड्रेड टोटल हंड्रेड एफर्ट्स हैं ना, उसमें सिर्फ ट्वेंटी यूनिट्स के एफर्ट्स जो हैं उन्हीं में आपने प्रिपरेशन की होगी उस चैलेंज को डील करने की या उस चैलेंज के ऊपर बढ़ने की, अपनी लाइफ के अपर सर्किट खोलने की। <laughs> तो सर्किट भी स्टॉक मार्केट में टेन परसेंट, फिफ्टीन और ट्वेंटी पे ही होता है, ठीक है। तो eighty percent of your success will come from twenty percent of your efforts. इसी लाइन के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।